बस परिचाय होने की ज़रूरत है आप अपने आसपास की हर चीज़ पर बहुत ध्यान दे रहे हैं इस पर परियाप्त ध्यान नहीं दे रहे लेकिन आपके जीवन की क्वालिटी मूल रूप से इस बात से तय होती है कि आप इसे कैसे रखते हैं आया ना इस पल आपने कैसे कपड़े पहने आपने बाहर कैसी कार खड़ी की है आप किस तरह के घर में रहते हैं यह आपके जीवन की quality तै नहीं करते, इस पल आप अपने भीतर कितना आनंदित महसूस कर रहे हैं, यही आपके जीवन की quality तै करता है, है कि नहीं? इसके बारे में कुछ भी नहीं किया गया है, आपको लगता है कि यह किसी नतीजे की तरह सामने आएगा, और आप अपनी खुशी के लिए असंभव लक्ष रख रहे हैं, अगर मुझे खुश होना है तो मेरी पत्नी को ऐसा होना चाहिए, मेरे पती को ऐसा होना चाहिए, मेरे इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि बहुत से लोगों ने परम आनंद या उन्माद को पाने की इच्छा ही त्याग दी है. अगर मैं शान्त रह सकूँ, तो काफी है. यहां तक की तथाकतित आध्यात्मिक गुरू भी यही कह रहे हैं, कि शान्ती ही आपके जीवन का परम लक्ष है. शान्ती आपके जीवन का सबसे बड़ा लक्ष नहीं है. अगर आज आप अपने लंच का आनंद उठाना चाहते हैं, तो आपको शान्ती पूर्ण होना चाहिए. आया ना? अगर आप शान्ती नहीं हैं, तो आप अपने जीवन में कोई भी काम सार्थक रूप से नहीं कर पाएंगे. मूल रूप से शान्त होने का मतलब है कि आप अपने मन को बेचैन नहीं कर रहें. शान्त होने का अर्थ है कि आपका तंद्र पूरी तरह से सहज है. आप जानते हैं कि अपने मन को कैसे चलाना है, अपने भावनाओं को, शरीर को और उरजाओं को कैसे चलाना है. आप शान्त है, ये कोई rocket technology नहीं है, ये सबसे बुन्यादी बात है, आपके घर में कुट्टा है, आप उसे खाना दे दीजे, वो शान्ती से बैठा रहता है, हो सकता है कि आनन्दित नहीं, लेकिन शान्ती से, कई बार वो आनन्दित भी होते हैं आगर आपका कुट्टा शान्त, ओ, उसे मेरी फैक्टरी नहीं चलानी पड़ती, बात वो नहीं है, उसकी भी अपनी मुश्किल हैं देखे, इसका आपके बाहरी कामकाद से कोई लेना देना नहीं है, यह आपके भीतरी तंतरों से जुड़ा है, कि वो कैसे काम कर रहे हैं मूल रूप से इसका मतलब है कि ना आपका शरीर, ना आपका मन, ना आपकी केमिस्ट्री, ना आपकी भावनाय और ना आपकी उर्जा आपसे निर्देश ले रहे हैं, वो अपनी खुद की हरकते कर रहे हैं जब आपकी मशीन आपके काबू में नहीं रहती, तो शान्त रहना असंभव हो जाता है मान लीजे कि आप अपनी कार में बैठते हैं, और वहां जाकर आप इस तरफ मुणना चाते हैं आप स्टेरिंग को ऐसे घुमाते हैं, लेकिन कार ऐसे जाती है क्या आप इस कार को शान्त होकर चला सकते हैं? चला सकते हैं? नहीं, बेचानी स्वाभाविक है, है ना? आपके वहां के साथ भी यही हुआ है, यह काबू से बहार है पहली बात तो यह कि आपने का भी जानना ही नहीं चाहा, कि इसका स्टेरिंग वील कहा है यह कार जितना सरल नहीं है, यह एक सूपर सूपर कम्प्यूटर है अब समस्या यह है, कि ज्यादतर लोगों ने तो इसका कीबोर्ट खोजने तक की कोशिश नहीं किये उन्हें लगता है कि अगर वो ऐसा करते हैं, तो वो काम करने लगेगा जब आपको ऐसी परिश्कृत मशीन दी गई है, अगर आप उसे सही तरह से नहीं चलाते तो यह आपके लिए कई परिशानिया पैदा करेगी अभी अंजाने में ही चल रही है, यह इस तरह से बनी है हर चीज जो आप करते हैं, उसके कारण इस मशीन में बुनियादी बदलाव आ रहे हैं क्योंकि यह उस तरह की परिश्कृत मशीन है यह टच्सक्रीन से कहीं अधिक है, अगर आप केवल चाहें तो वो हो जाएगा जब आपके पास ऐसी समवेदन शील और परिश्कृत मशीन है और आप इसको एक लुहार की तरह चलाते हैं तो फिर शान्त रहना कठिन सा हो जाता है शान्ती आपके जीवन का सबसे बड़ा लक्ष नहीं है, यह सबसे बुनियादी जरूरत है कभी भी यह न सोचें कि शान्ती ही सबसे बड़ा लक्ष है अगर आपने ऐसा किया तो आपको कब्र में ही शान्ती मिलेगी आपको यह देखना चाहिए कि शान्त होना आपके जीवन में पहली चीज है, है न? अगर आप अपने जीवन में कुछ भी समझदारी से करना चाहते हैं अगर आप अपने जीवन में किसी भी परिस्थिती को समझदारी से निभाना चाहते हैं तो आपके लिए शान्त और खुश रहना बुनियादी बात है इतनी बुनियादी बात इन दिनों स्वर्ग तक उठ रही है लोगों को लगता है कि उन्हें कहीं और जाकर शांती मिलेगी यहां नहीं क्योंकि आपने कभी भी इस मशीन पर ध्यान नहीं दिया आपने कभी इसके अंदुरूनी तंथ पर ध्यान ही नहीं दिया है कि एक इंसान कैसे काम करता है, आपके भीतर जो भी हो रहा है, उसका आधार क्या है, इसके लिए थोड़ा सा ध्यान देना होगा. यही वज़ा है कि हमारे बेसिक प्रोग्राम का नाम है Inner Engineering. हमने सारी दुनिया को उस तरह इंजिनियर किया है, जैसा हम चाहते हैं. बहुत सारी सुख सुविधाएं भी पाली हैं, पर खोशाली नहीं मिली है, है न? क्योंकि खोशाली ऐसे नहीं मिलेगी, खोशाली तभी आईगी जब आप इसे अपने अनुसार इंजिनियर कर लेंगे, तभी खोशाली मिलेगी.